हेलो एवरीवन, आज मैं बात करूँगी क्या आपके भी गुलाब की ग्रोथ रुक चुकी है। देखिए, ये ज़मीन में लगा हुआ गुलाब है। अभी नवंबर एंड तक इसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही थी। फिर अभी कुछ दिनों से इन सभी गुलाब की थोड़ी सी ग्रोथ रुकी हुई है, चाहे वो ज़मीन में लगे हों, पॉट में लगे हों, देसी गुलाब हो, स्टैंडर्ड या फिर इंग्लिश रोज़। एक्चुअली रोज़ की बहुत सारी वैरायटीज़ आती हैं। मेरे पास तीन तरह के हैं, देसी, ये स्टैंडर्ड रोज़ है पिंक कलर का और इंग्लिश रोज़। तो जैसे कि इस टॉपिक से ही क्लियर है तो ये क्या रीज़न है कि इनकी ग्रोथ रुकी हुई है? तो इसका पीछे ये कारण है क्योंकि गुलाब पूरे साल फ्लावरिंग करते हैं तो जो ये फ्लावर फ्ला जो फूल खिलने का होता है वो एक साइकिल होती है। तो गर्मी में जैसे बहुत वो कम फ्लावरिंग होती है छोटे छोटे फूल खिलते हैं, लेकिन जैसे ही हल्का मौसम ठंडा होता है अक्टूबर नवंबर में, नवंबर के मंथ में इनमें बहुत अच्छी हैवी फ्लावरिंग होती है। और एक बार जब पूरे फूल खिल जाते हैं सब ब्रांचेस पे और हम लोग डेड हेडिंग कर देते हैं तो फिर से ये उनका एक रेस्ट टाइम होता है। जैसे मैं हमेशा बोलती हूँ कि सीजनल प्लांट भी जो एक्सट्रीम कंडीशन होती है वेदर की, जैसे अभी बहुत ज़्यादा ही ठंड पड़ रही है, उस समय इनकी ग्रोथ थोड़ी स्लो हो जाती है। तो गुलाब में अगर आपकी ग्रोथ रुक चुकी है और उसमें अगर आपको नई ग्रोथ नहीं दिख रही है गुलाब में जो भी ये छोटे छोटे से रेड रेड कलर की जो पत्तियाँ निकलती हैं, अगर आप जानते होंगे, इन्हीं पत्तियों के ऊपर जो होते हैं बड्स बनती हैं और फ्लावर खिलते हैं। तो आप इनकी क्या केयर करें, वही मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी। मैंने नवंबर में इसे बहुत अच्छी तरह एक बार फर्टिलाइज़ कर दिया है अपने सभी गुलाब को, और उसका वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया था और उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और उसके बाद मैं फिफ्टीन डेज़ में जैसे सरसों की खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र अपने सभी प्लांट्स को देती हूँ। तो ज़रूरी नहीं है कि फर्टिलाइज़र से ही आपके पौधों में हैवी फ्लावरिंग होगी। ओवर फर्टिलाइज़र अगर आप कर, ओवर फर्टिलाइज़ कर देंगे अपने पौधों को, तब भी आपके पौधों की ग्रोथ जो है वो रुक सकती है। तो अब मैं बात करूँगी गुलाब में अच्छी ग्रोथ के लिए आपको क्या-क्या केयर करनी चाहिए। मैं फर्टिलाइज़र की बात कर चुकी हूँ। तो गुलाब का सबसे मेन है जब जैसे ही क्योंकि फ्लावरिंग होती है तो जैसे मैं स्पेंट फ्लावर को रिमूव करने का की बात करती हूँ, तो आप तुरंत अपने गुलाब से स्पेंट फ्लावर को रिमूव कीजिए। अगर वो जैसे ही हल्के से अगर मुरझाने लगे तभी अगर आप स्पेंट फ्लावर हटा देंगे, तब आप देखें कि गुलाब की ग्रोथ बहुत अच्छी होती है। लेकिन आप काफ़ी दिनों तक उसी वो गुलाब को उस पर सूखने देंगे, उसके बाद रिमूव करेंगे तो आपको आपके गुलाब का पौधा फिर धीरे धीरे ग्रोथ करता है।
तो ये वही बात है कि सीड्स बनाने में पौधा ज़्यादा एनर्जी लगाता है। सेकंड गुलाब को आपने फर्टिलाइज़र तो बहुत अच्छे से दे दिया, लेकिन इसको एसिडिक सॉइल बहुत ही पसंद है। तो एसिडिक सॉइल बनाने के लिए अगर आपके पौधे में बिल्कुल भी ग्रोथ नहीं हो रही है तो आप उस समय विनेगर ऐड कर सकते हैं और फिटकरी ऐड कर सकते हैं। लेकिन मैं हर महीने एक मुट्ठी करीब अपने सभी गुलाब के पौधों में चाय की पत्ती जो मैं सुखा के रखती हूँ, घर में बनी हुई चाय से, वो ऐड करती हूँ। तो ये क्या होता है, मेरे पौधे की जो सॉइल है इस गमले की, वो हमेशा एसिडिक बनाए रखता है और इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी होती है और साथ साथ ये नेचुरल एनपीके का भी काम करता है और ये पूरा ऑर्गेनिक है। मैं किसी भी तरह का, जैसे बोलती हूँ, केमिकल फर्टिलाइज़र यूज़ नहीं करती हूँ तो मैं हर महीने एक मुट्ठी करीब अपने सभी पौधों में अच्छी तरह से गुड़ाई करके और टॉप सॉइल में ये चाय की पत्ती इनमें ऐड कर देती हूँ। अब अच्छी फ्लावरिंग के लिए जैसे हम सभी जानते हैं पोटाश की ज़रूरत होती है तो उसके लिए भी मैं क्या करती हूँ, क्योंकि मैं पंद्रह दिन के अंदर इसमें सरसों की खली का फर्टिलाइज़र दे ही रही हूँ, जो मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। लेकिन मैं इसमें थोड़ा सा और फ्लावरिंग बढ़ाने के लिए ऑर्गेनिक पोटाश दूँगी, वो ये है बनाना लीफ का फर्टिलाइज़र जो मैं पाउडर फॉर्म में बना के रखती हूँ। अब तीसरा केयर टिप्स, वो बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट है, गुलाब की सॉइल आप थोड़ा सा जो है ड्राई साइड पे रखिए, पानी तभी दीजिए जब टॉप सॉइल लगभग एक इंच तक आपको सूखी नज़र आए, क्योंकि स्पेशली विंटर में, क्योंकि अगर ऊपर की सॉइल भी सूख चुकी हो, अगर आप थोड़ी सी अगर गुड़ाई करके देखेंगे तो अंदर सॉइल भीगी रहती है। अब देखिए गुलाब के पौधे को हेल्दी रखने के लिए, उसे की ग्रोथ बढ़ाने के लिए अब मैं इसमें दूँगी माइक्रो न्यूट्रिएंट का स्प्रे करने जा रही हूँ। ये एग्रोमिन का मैक्स है मेरे पास और ये शायद तीस या चालीस का एक पैकेट आया, बहुत पाँच छः महीने से ज़्यादा चल जाता है आपके पास। मेरे पास बहुत सारे प्लांट हैं तब भी, क्योंकि मैं ओवर फर्टिलाइज़र कभी भी नहीं करती हूँ। मैं महीने में एक बार, गर्मियों में मैंने बिल्कुल नहीं दिया क्योंकि ये सीज़न बहुत अच्छा है। विंटर सीज़न में आप अच्छे बार बार अगर थोड़ा फर्टिलाइज़ कर भी दें, स्पेशली ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो वो नुकसान नहीं करता। तो अब मैं महीने में एक बार जो है गुलाब में ये माइक्रो न्यूट्रिएंट का फर्टिलाइज़र ऐड करूँगी। इसके साथ साथ आप पिंचिंग और प्रूनिंग ज़रूर करते रहिए। अगर आप ऊपर से इस तरह से ब्रांचेस कट करते रहेंगे तो नीचे बहुत जल्दी आपको अपने प्लांट्स में ग्रोथ देखने को मिलेगी।
और जो सबसे एक चीज़ और ध्यान देने वाली बात ये है कि इस समय गुलाब के पौधे पे आप देखेंगे पेस्ट अटैक भी हो हो जाता है, आपको उनकी पत्तियाँ मुड़ी हुई नज़र आएँगी। तो उसके लिए आप पंद्रह दिन के अंदर अंदर नीम ऑयल का स्प्रे ज़रूर करते रहिए अपने सभी पौधे पे। तो अगर आप इन्हीं सब बातों का अगर ध्यान रखेंगे तो आप देखेंगे जो गुलाब का पौधा है आपके पास, इसी तरह से आप पॉट में भी सालों साल तक उसमें अच्छी और हैवी फ्लावरिंग ले सकते हैं। आई होप आपको मेरा ये केयरिंग टिप्स अच्छी लगी। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू सो मच. अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हैं तो please like, share and subscribe my channel.